अस्सलाम वालेकुम आज मैं बना रही हूँ कलर वाले मीठे चावल। इनको मतंजन भी बोलते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले जो चीज़ें हमें चाहिए वो नोट कर लेंगे। मैंने इधर लिए हैं दो कप चावल के, दो कप शुगर, क्योंकि इसमें जितना चावल होंगे उतना ही शुगर भी डाली जाएगी। 250 ग्राम लिया है बटर। कलर जितने भी आपके पास हैं, ड्राई नट्स जितने भी आप जिस हिसाब से डालना चाहें वो डाल सकते हैं और अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले मैं चावल को बॉईल करूँगी। इनको फुली बॉईल नहीं करना, इतना बॉईल करना है कि इसमें एक हिस्सा अभी कच्चे रहते हों। जब चावल बॉईल हो जाएंगे तो साथ ही हम शुगर उसको भी मेल्ट कर लेंगे। शुगर में ज़्यादा पानी नहीं डालना। दो कप शुगर है तो उसमें हम तकरीबन फोर टेबल स्पून पानी की डालेंगे और उसी में आस्ता आस्ता उसको हिलाते रहेंगे तो वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। जब मेल्ट होगी तो वो ऐसे लगेगा जैसे इसमें पानी ज़्यादा डाला हुआ है, लेकिन इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है। जब शुगर अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी तो इसमें बटर भी हम डाल लेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब बटर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें ड्राई नट्स जो भी डालने हैं वो भी मिक्स कर लेंगे। इधर मैंने वन टेबल स्पून केवड़ा सेंस भी डाला है। आप वो डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई और आपको फ्लेवर पसंद हो तो वो भी डाल सकते हैं। कैरामल का पसंद हो तो एक टेबल स्पून वो डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तीन चार सब्ज़ इलायची भी डाल देंगे। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे तो इसमें चावल जिनको हमने बॉईल करके रखा था वो भी डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे। चूल्हा हम स्लो कर देंगे। चावलों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कलर हमारे पास जितने भी हैं उनको एक एक टेबल स्पून में मिक्स करेंगे और दो दो तीन तीन जगह पे थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। मेरे पास तीन ही कलर थे, मैंने तीन ही डाले। अगर आपके पास ज़्यादा हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। पाँच मिनट तक हम इसको स्लो आंच पे कवर करके दम पे रखेंगे। उसके बाद चूल्हा बंद कर देंगे और आधे घंटे के लिए इसको दम पे ही रहने देंगे। आधे घंटे बाद हम दम खोलेंगे, मिक्स करेंगे। हमारे कलर वाले चावल हो गए हैं रेडी। ये थी हमारी आज की रेसिपी। अगर आपको अच्छी लगी तो ट्राई ज़रूर करना और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। हमें रखना अपनी दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।